हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल naturebeauty में। आज हम देखेंगे portulaca plant के बारे में। ये एक सेक्युलेंट प्लांट है। इसे गर्मियों का पौधा भी कहा जाता है। ये कई नामों से जाना जाता है, जैसे कि portulaca, moss rose, nine o'clock, table rose, office rose. ये कई नामों से जाना जाता है। ये गर्मी का पौधा है। ये फरवरी से अक्टूबर नवंबर तक फ्लावरिंग देते रहता है। इसे धूप की ज़्यादा ज़रूरत होती है। इसमें देखिए फर्टिलाइज़र अगर हम लोग देखते हैं तो इसमें आप बनाना पिल का फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, साथ ही जैसे गोबर की खाद। इसमें सैंड ज़्यादा मात्रा में डालिए, जैसे रेत ज़्यादा मात्रा में रखी है तो इसमें ज़्यादा पानी देने की आपको ज़रूरत नहीं है। इस प्लांट को आप अपने गार्डन में ज़रूर रखें, ये आपके गार्डन की खूबसूरती में चार चांद लगा देगा। तो एक सेक्युलेंट प्लांट होने की वजह से ये आपको ज़्यादा पानी भी नहीं मांगेगा और ये एक इजी टू ग्रो प्लांट है। बस आप इसकी एक कटिंग ले लीजिए और आप इसको बस ऐसे, ये देखिए ये कटिंग है, बस इसे आप ऐसे ऐसे लगा दीजिए, ये इजीली ग्रो करेगा। ये इजी टू ग्रो प्लांट है। बस ऐसे आप इसे लगा दीजिए। इसे सात से आठ घंटे की धूप चाहिए। ये ज़्यादा इसको पानी देने की ज़रूरत नहीं है, आप इसे धूप में रखिए। ये देखिए, ये मैं अपने गार्डन से कुछ कटिंग्स लेके आई हूँ ये वीडियो बनाने के लिए। तो आप देख सकते हैं ये कटिंग ऐसे ऐसे आप लगा दीजिए, ये इजीली ग्रो करेगा। मेरे पास एक्चुअली वाइट कलर भी है, लेकिन आज वो फ्लावर नहीं खिला है, तो उसका व्यू मैं किसी और दिन आपको दिखा दूंगी। तो आप देख सकते हैं ये बस मैंने कुछ कटिंग्स मेरे गार्डन से लेके आई हूँ और ये मैंने वीडियो के लिए यहाँ पे ऐसे लगा दी है। बस इजी टू ग्रो प्लांट है, ज़्यादा केयर नहीं मांगता है, ज़्यादा पानी नहीं चाहिए, बस इसे धूप चाहिए। बस आप ये ध्यान रखिए कि इसे सात से आठ घंटे की धूप मिले। ओके फ्रेंड्स, ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें, साथ ही इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching, bye bye.